हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट मसूर की दाल। इसको मैंने कैसे बनाया है आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो इसके बन, इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है ढाई सौ ग्राम मसूर की दाल, जो कि छिलके वाली है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस दाल का छिलका नहीं उतरा है और बड़ी बड़ी सी ये मसूर की दाल है। इसके लिए हमने प्याज कट कर लिया है, लंबे लंबे पीस काट लिए हैं प्याज के, और इसको हम दाल के साथ मिला दिए हैं। और इसको अब हम धुल लेंगे, अच्छे से साफ़ कर लेंगे। कुकर में हम पानी ले लेंगे और इस दाल को धुल के हम इसी कुकर में डालेंगे। तो दाल के साथ ही आप प्याज भी डाल दीजिए। ये तरीका बहुत ही सरल है। इस तरह से आप दाल बनाएंगे तो ये बहुत जल्दी दाल पकती भी है और इसका टेस्ट भी ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि हम यहाँ पर कच्चा प्याज ही डाल रहे हैं। और प्याज डालने के बाद हम इसमें कटे हुए टमाटर भी डाल देंगे और इसके बाद हम यहाँ पर नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर दीजिए। और नमक डालने के बाद हम दो बड़े गिलास पानी डालेंगे। पानी आप अपने अंदाज से ही डालिए। तो ये हमारी ढाई सौ ग्राम दाल है, तो हम यहाँ पर दो बड़े गिलास पानी डालेंगे। आप ज़्यादा पानी मत डालिए, नहीं तो ये दाल पतली हो जाएगी और पतली दाल ये अच्छी नहीं लगती है। हम थोड़ा गाढ़ी गाढ़ी सी दाल बनाएंगे। अगर आपको पतली पसंद है तो आप पानी थोड़ा ज़्यादा मिला लीजिए। और कुकर को हम ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने के बाद हम इसको गैस पे रख देंगे। तीन सीटी आने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो अगर आपके कुकर में दो सीटी पे दाल पकती है तो आप दो सीटी लगाएं। हमारे कुकर में तीन सीटी आएगी तभी मसूर की दाल पकेगी, तो इसलिए हम यहाँ पर तीन सीटी लगा रहे हैं। तीन सीटी लगाने के बाद हम गैस को बंद कर दिए हैं और प्रेशर निकलने के बाद हम कुकर को खोलेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये दाल हमारी गाढ़ी गाढ़ी पककर तैयार है। हमको इतनी गाढ़ी दाल ही चाहिए होगी, ज़्यादा हम पतली दाल नहीं बना रहे हैं। तो देखिए इस तरह से आप गाढ़ी गाढ़ी थोड़ा दाल बना लीजिए। तो दाल हमारी बनकर तैयार है। प्याज टमाटर हमारे अच्छे से गल चुके हैं, प्याज भी पक गया है। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में हम डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा सरसों का तेल यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हमें अभी तेल ऊपर तड़के में भी लगाना होगा, तो इसलिए हम ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। और जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें कटे हुए लहसुन और कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। और जब ये लहसुन और हरी मिर्च पक जाएगी तो हम इसमें प्याज डालेंगे और प्याज को भी हम अच्छे से पका लेंगे। प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे और लहसुन हरी मिर्च को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे।
प्याज मैंने ऐड कर दिए हैं और अब हम प्याज को लगातार चला चला कर गोल्डन ब्राउन करेंगे। जब प्याज हमारा भुन जाए तब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद आप यहाँ पर लाल मिर्ची डालिए। अगर आप लाल मिर्ची नहीं डालना चाहती हैं तो आप हरी भी डाल सकती हैं। तो यहाँ पर हम लाल मिर्ची थोड़ी सी डाल रहे हैं, बहुत कड़वा हम नहीं बना रहे हैं। और गरम मसाला मैंने थोड़ा सा डाला है, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाला है और इन सभी चीज़ों को हम थोड़ी देर पकाएँगे, अच्छे से भूनेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर तेल ज़्यादा नहीं है, मैंने तेल बहुत ज़्यादा नहीं लिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई हरी धनिया, इसको भी हम भून लेंगे। ये धनिया हमारी जब थोड़े से पक जाएगी तो इसका स्वाद और भी अच्छा आएगा। इसी में हम ये दाल अपनी पलट देंगे और दो मिनट तक हम इसको गैस पे ऐसे ही चढ़ी रहने देंगे और इसको लगातार हम चला देंगे। धनिया जो हमने डाली है, जो प्याज हमारे मसाले हैं, अच्छे से चलाएँगे तो मिक्स हो जाएँगे, एक में मिल जाएँगे। और ये दाल हमारी पूरी तरह से बनकर तैयार है। अभी हमें इसमें तड़का लगाना है तो तड़का हम ऊपर से लगाएँगे। आप लोग देख सकते हैं कि मसाला, धनिया सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है। और इस कंडीशन में हम यहाँ पर अभी तड़का लगाएँगे तो हम गैस को बंद कर देंगे और कढ़ाई को नीचे उतारेंगे। नीचे उतारने के बाद हम फिर से तेल को गरम करेंगे। तो देख सकते हैं कि दाल हमारी पक चुकी है और इस पर हम ढक्कन लगा देंगे और इसको नीचे उतार कर रख देंगे। उसके बाद हम चमचे में तेल लेंगे। तो ये हमने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है और इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे। सूखे मसाले जैसे कि जीरा हो गया हमारा और खड़ी लाल मिर्च हम यहाँ पर दो लाल मिर्ची डालेंगे और थोड़ी सी हमको हींग की भी ज़रूरत पड़ेगी तो हम चुटकी भर हींग डाल देंगे इसी तेल में और इसको भी थोड़ा सा पकाएँगे और उसके बाद हम ऊपर से ये जो तड़का हमने बनाया है ऊपर से हम इस दाल में डाल देंगे। तो इससे हमारी जो दाल है इसका स्वाद दोगुना हो जाएगा। खाने में ये दाल बहुत टेस्टी लगेगी। आप चाहें तो रोटी या चावल के साथ इस दाल को खाइए, इसका आनंद लीजिए, ये आपको बहुत अच्छी लगेगी। ये गाढ़ी गाढ़ी दाल आप एक बार ज़रूर बना के खाइए, ये मसूर की दाल है। तो वीडियो हमारी कैसी लगी आपको हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। बच्चे भी इस दाल को बड़े प्यार से खाते हैं। जो लोग नॉनवेज पसंद करते हैं उनको तो ये दाल बहुत ही ज़्यादा पसंद है दोस्तों। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना। Thank you.